जिला चंबा के भटियात उपमंडल के तहत हटली इंडस्ट्रियल एरिया में गत रात आग लगने से करोड़ों रुपए का नुकसान हो गया है, जबकि यहां सोए पांच में से दो कामगार लापता है। आशंका है कि आग के चलते उनकी मौत हो चुकी है। इस घटना में करीब दो करोड़ रुपए का नुकसान होने का अनुमान है। यहां टनों के हिसाब से प्लास्टिक मौजूद था। जानकारी के अनुसार गत देर रात हटली स्थित अवस्थी ई वेस्ट प्रोसेसिंग यूनिट में करीब 11 बजे अज्ञात कारणों से आग लग गई। घटना की सूचना मिलते ही फायरब्रिगेड भी मौके पर पहुंच गई। सामान प्लास्टिक का होने के कारण आग को काबू पाने में कड़ी मशक्कत करनी पड़ी। जब ये घटना घटित हुई तो उस वक्त इस इंडस्ट्री में पांच मजदूर सोए हुए थे। इनमें से तीन आग लगने के बाद सुरक्षित बाहर निकाल लिए गए हैं, जबकि दो अभी भी लापता है, जिनके आग में जलने से मरने की आशंका है। हालांकि लोगों का खबर लिखे जाने तक कोई भी अता पता नहीं चल पाया है। लापता मजदूरों की पहचान विवेकानंद पुत्र विश्वनंद निवासी बिहार और सूरज कुमार निवासी नेपाल के तौर पर हुई है। इस घटना में 25-25 लाख की दो मशीनें जलकर राख हुई है, जबकि 120 टन के आसपास प्लास्टिक जल गया है। Tribal Today TV के लिए चंबा से नेक सिंह ठाकुर की रिपोर्ट।